नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है कपिल गुर्जर और आप देख रहे हैं TechnoSportz। दोस्तों, आप डेवलपर हो सकते हैं या फिर आप अगर जावा लैंग्वेज लर्न करना चाहते हैं तो एक java date time करके टॉपिक है जो काफ़ी यूजफुल होगा आपके लिए। उसमें कैसे कन्वर्ट हम करते हैं java date time format को स्ट्रिंग में, मेनली हम कन्वर्ट करते हैं डिस्प्ले पर्पस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में मैं Notepad++ use करने वाला हूँ। आप इक्लिप्स या नेटबीन्स भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास हो तो, नहीं तो सिस्टम का डिफॉल्ट नोटपैड भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये है, मैं इसका नाम दे रहा हूँ टेस्ट। TXT की जगह आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा जावा। बेसिकली डिफॉल्ट TXT आने वाला है। उसको अगर आप कन्वर्ट नहीं करेंगे तो फाइल रन नहीं होगी, तो यह एरर देगी। test.java को अगर आप राइट क्लिक करेंगे, edit with notepad++, edit with notepad कर लीजिएगा अगर नोटपैड आपके पास में है तो। बेसिकली हम डेट टाइम फॉर्मेट को दो तरह से यूज़ करते हैं। फर्स्ट होता है टू स्ट्रिंग मेथड में, अगर ऊपर से आपके पास में डेट आ रही है और उसको केवल स्ट्रिंग फॉर्मेट में यूज़ करना है तो आप टू स्ट्रिंग यूज़ करिए, या फिर आप फॉर्मेट मेथड यूज़ करिए अगर आपको उसको किसी डिजायर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है डेट को, उसको हम यूज़ करेंगे simpledateformat का यूज़ करते हुए उसको हम कन्वर्ट करेंगे। हमारी क्लास बनाते हैं public class test, method public static void main string args। यहाँ पे फर्स्ट हम चीज़ देखेंगे, डेट क्लास को यूज़ करेंगे। डेट हमने बनाई है now is equal to new date। इसको यूज़ करने के लिए आपको पैकेज इंपोर्ट करना पड़ेगा, वो होगा import java.util.star। यहाँ पे मुझे पता है क्लास का नाम, तो मैं import java.util.date star भी कर रहा हूँ। आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह import java.util.star को भी। नेक्स्ट जो यूज़ होने वाला है वो है import java.text.simpledateformat। वो सेकंड पार्ट में रहेगा तो वो भी हम देख लेंगे। यहाँ पे हम इसको प्रिंट करा के देखते हैं, system.out.println now.toString में, और रन हम करेंगे कमांड प्रॉम्प्ट पे। CMD आप फंक्शन are click करके ओपन कर सकते हैं। जब आप इसके अंदर जाएंगे, मेरी फाइल G drive में स्टोर है और इसका नाम है java c test.java है, तो कंपाइल कर लेते हैं। कोई भी एरर्स होगी तो आपको डिस्प्ले हो जाएगी। जावा टेस्ट को आप रन कर सकते हैं। जैसे ही वो उस चीज़ को रन करते हैं तो आपको पूरी डेट मिल जाएगी। कोई भी फॉर्मेट आप देखेंगे तो डेट और टाइम दोनों हैं। तो अगर आपको किसी डिजायर्ड फॉर्मेट में चाहिए तो हम दूसरा मेथड यूज़ करेंगे जो होगा format using simpledateformat, और उसके लिए हमको इस क्लास का यूज़ करना पड़ेगा simpledateformat का। simpledateformat thread safe नहीं होती है क्योंकि वो सिंक्रोनाइज नहीं होती है। तो मेनली simpledateformat एक कॉन्क्रीट क्लास है जो फॉर्मेटिंग और पार्सिंग के लिए यूज आती है। बेसिकली इंटरमीडिएट रिजल्ट्स को स्टोर करती है इंस्टेंट फील्ड में। बेसिकली अगर एक इंस्टेंस दो थ्रेड में यूज हो रहा है तो प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके लिए हम थ्रेड भी इसको सेफ बना सकते हैं अगर हम इसका हमेशा नया इंस्टेंस क्रिएट करें, पर ये एक स्लो अप्रोच रहेगी। सेकंड मेथड रहता है सिंक्रोनाइज कर दें उसको, पर वो बैड आइडिया रहेगा क्योंकि वो सर्वर चोक हो सकता है उसके कारण। और तीसरा है थ्रेड लोकल हम यूज़ कर सकते हैं। अगर हम थ्रेड लोकल यूज़ करते हैं उसका मतलब यही है कि हर थ्रेड के पास अपनी खुद की कॉपी रहेगी और उसके लिए उसको दूसरे के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा। तो आइए इसको यूज़ करते हैं simpledateformat, date format हम उसका वेरिएबल का नाम लेंगे is equal to new simple date format. Bracket के अंदर आप कोई भी फॉर्मेट लिख सकते हैं जो आपको चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ DD MM और YY 4 Y। और अब इसको हम फॉर्मेट मेथड के थ्रू कन्वर्ट करेंगे। System.out.println date in format is plus symbol concatenation के लिए होगा, प्लस आप लिख सकते हैं यहाँ पे। और इसको कैसे हम कन्वर्ट करेंगे, डेट फॉर्मेट जो हम सिंपल डेट फॉर्मेट से लाए हैं डॉट फॉर्मेट मेथड, ब्रैकेट में हम लिखेंगे हमारी जो डेट आ रही है वो। तो now this one, यहाँ पे हम इसको प्रोग्राम को रन करेंगे। हो सकता है कुछ एरर भी आ सकता है, java c test dot java, कोई एरर नहीं है, जावा टेस्ट। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट लाइन में आ रहा है पूरा डेट और सेकंड में जो हमने फॉर्मेट किया है वो उस तरह से आ रहा है। यहाँ पर देखेंगे तो स्मॉल डी कैपिटल एम, इनका मतलब क्या होता है, स्मॉल डी का मतलब होता है date in month, capital D का मतलब होता है, अगर मैं यहाँ कैपिटल लिखूंगा तो उसका मतलब होगा डे ऑफ वीक, एम का मतलब कैपिटल का मतलब होता है मंथ और स्मॉल एम का मतलब होता है मिनट्स बेसिकली। तो ये था कैसे कन्वर्ट हम करते हैं डेट फॉर्मेट से स्ट्रिंग फॉर्मेट के थ्रू। नेक्स्ट जो भी वीडियो बनाया है वो कैसे आप कन्वर्ट कर सकते हैं स्ट्रिंग टू डेट के थ्रू। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो Like करें, Comment करें और सब्सक्राइब मेरे Channel को। तो दोस्तों अगर कोई टेक्निकल टॉपिक आपको लगता है जिसके बारे में वीडियो बनानी चाहिए तो आप उसको कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you दोस्तों।